हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हमारे यूनिट नंबर थर्ड के बारे में, जो अभी हम देख रहे हैं कि रिएक्शन ऑफ fatty acid. तो आज हम देखेंगे rancidity of oils, ठीक है। तो रेंसिड मतलब क्या होता है? एक ऐसी ऐसी स्मेल, कॉमन लैंग्वेज में बताऊँ तो एक ऐसी स्मेल के जो आपको पसंद ना आए, ठीक है। रेंसिड मतलब ख़राब हो जाना, कोई चीज़ आपने रख दी है और वो ख़राब जब हो जाती है तो कैसी स्मेल आती है, उसे हम रेंसिड बोलेंगे, ठीक है। मतलब डिसएग्रीबल स्मेल, टेक्सचर और अपीयरेंस, जिसे हम रेंसिड बोलते हैं, ठीक है। रेंसिड स्मेल होती है fatty acid के रिलीज़ होने से, ठीक है। आप हाइड्रोलिसिस करते हैं ऑयल का कंप्लीट या तो इनकम्प्लीट, ठीक है। ऑक्सीडेशन होता है या तो हाइड्रोलिसिस होता है ऑयल का, तो वो और कब होता है कि जब आप उसको लाइट, एयर, मॉइस्चर या तो कोई बैक्टीरियल एक्शन के लिए छोड़ देते हो, बाहर छोड़ देते हो, तो वो प्रोड्यूस करता है अनप्लेजेंट टेस्ट और ऑर्डर, ठीक है। कोई चीज़ आपको बाहर रह गई, ठीक है, या तो लाइट में रह गई, धूप में रह गई, और जब वो ख़राब हो जाती है, ठीक है, तो एक, एक टाइप की ऐसी स्मेल आती है जिसे हम क्या बोलते हैं, रेंसिड, रेंसिड, ठीक है, या तो rancidity. ऐसी स्मेल कि जो यहाँ पे fatty acid रिलीज हो, कोई चीज़ मान लो कि आपने ऑयल को एयर, लाइट में, मॉइस्चर में या तो कोई बैक्टीरियल एक्शन के लिए बाहर छोड़ दिया, तो वो क्या करेगा, एक ऐसी स्मेल प्रोड्यूस करेगा जो आपको पसंद नहीं आएगी, डिसएग्रीबल स्मेल, जिसे हम बोलेंगे rancidity of oil, ठीक है। मतलब कि कोई चीज़ आपने रख दी है बाहर, तो फ्रिज में रखोगे तो फ्रिज में आप कोई चीज़ रख रहे हो, ठीक है, आपने खाना रख दिया फ्रिज में तो वो ठीक रहेगा, लेकिन आपने बाहर रख दिया दो दिन के लिए तो कैसी स्मेल आएगी, ठीक है। तो इस यही है rancidity, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई rancidity, ठीक है। तो rancidity जो होती है वो हाइड्रोलिटिक rancidity होती है, ऑक्सीडेटिव rancidity होती है और माइक्रोबियल rancidity, इन टाइप की rancidity होती है, ठीक है। हाइड्रोलिटिक जो होती है वो एस्टर का जब हाइड्रोलिसिस होता है, ठीक है, fatty acid में जब एस्टर लिंकेज होता है उसका जब हाइड्रोलिसिस होता है तो हाइड्रोलिटिक rancidity कहलाती है। ऑक्सीडेटिव में क्या होती है कि ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है जिसमें अल्डिहाइड एंड fatty acid का रिएक्शन आता है, मतलब स्मेल आती है अल्डिहाइड प्लस fatty acid की, जिसे हम बोलेंगे ऑक्सीडेटिव rancidity. और माइक्रोबियल में क्या होता है, कोई चीज़ें स्पॉइल हो जाती है, ठीक है, तो उसे हम बोलेंगे माइक्रोबियल rancidity, ठीक है। अब हम उसका रिएक्शन के बारे में बात करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ट्राइग्लिसराल्डिहाइड जब थ्री मोल एच टू ओ के साथ रिएक्शन करता है लाइपेज एंजाइम की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं glycerol and fatty acid three mole बनते हैं, ठीक है। ये हम आगे देख चुके हैं ये रिएक्शन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है Drying of Oil. क्या है हमारा? Drying of Oils, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा कि जब आप हाईली अनसेचुरेटेड ऑयल को एक्सपो मतलब एयर में रख देते हो तो क्या करता है, ऑक्सीडेशन करता है और पॉलीमराइजेशन करता है और एक वाटर वाटर प्रूफ थिन फिल्म बनाता है, ठीक है, लाइक ऑयल्स, तो उसे हम बोलेंगे Drying of Oils और उस रिएक्शन को बोलेंगे ड्राइंग, ठीक है। तो Drying of Oils में क्या आएगा कि अनसेचुरेटेड fatty oils, ठीक है, हमको अभी लेना है ऑयल। तो जब हम अनसेचुरेटेड ऑयल्स को हवा में रख देते हैं, एयर में रख देते हैं, वो तो ऑक्सीडेशन एंड पॉलीमराइजेशन करता है और एक थिन वाटर प्रूफ फिल्म बनाता है। तो जो ऑयल होते हैं उसे हम बोलेंगे Drying of Oils और जो रिएक्शन होता है हमें बोलेंगे ड्राइंग, ठीक है। यहाँ पे लिनसीड ऑयल एक कॉमन एग्जाम्पल है Drying of Oils का, जो ऑयल बेस्ड पेंट में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक रिएक्शन लिखा है कि अनसेचुरेटेड ऑयल को जब आप एयर में रखोगे तो एक ओ एच, यहाँ पे ओ और ओ एच अटैच हो जाएगा और एक इंटरमीडिएट बनाएगा, उसके बाद उसका पॉलीमराइजेशन होगा, पहले ऑक्सीडेशन होगा, उसके बाद पॉलीमराइजेशन होगा। तो यहाँ पे जो स्ट्रक्चर बनेगा वो कहलाएगा हमारा Drying of Oils और ये हमारा होगा थिन वाटर प्रूफ फिल्म, ठीक है। तो ये हमारा हो गया अनसेचुरेटेड ऑयल में से थिन वाटर प्रूफ फिल्म मतलब Drying of Oils बनने के प्रोसेस, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये हो गया Drying of Oils, ठीक है। ये लिनसीड ऑयल है जो उसका एग्जाम्पल है और अनसेचुरेटेड ऑयल में से Drying of Oils कैसे बनता है उसका रिएक्शन है, ठीक है। यह सब आपको लिखना पड़ेगा। तो अब हम नेक्स्ट देखेंगे हमारे बाकी के जो कांस्टेंट बच्चे हैं एनालिटिकल वाले, ठीक है, वो। Thank you.